नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं thenewslauncher. लगता है जनता को हिंदू मुसलमान, भारत पाकिस्तान, खतरे में सनातन, हिंदुत्व पर खतरा, सब कहानी समझ में आ चुकी है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना सारे चुनाव बीजेपी हारती हुई नजर आ रही है। छत्तीसगढ़ अब तक भाजपा वहां पर जीत का कोई दावा भी करती नजर नहीं आई। राजस्थान जहां पांच-पांच साल पर सत्ता बदलने की परंपरा रही है, उस राजस्थान में बुरी तरह फंसी है पीएम के फेस को आगे करके और वसुंधरा को कमजोर करने की कोशिश करके। इन दोनों वजहों से बुरी तरह फंसी है। लेकिन हम मध्य प्रदेश चलते हैं और बात मध्य प्रदेश की। मामा शिवराज सिंह चौहान, कोशिश तो वहां भी अंदर खाने भाजपा के सूत्र यही कहते हैं कि शिवराज को कमजोर करने की है, लेकिन सत्ता में काबिज रहने की कोशिश भी है। जिम्मेदारी सूबे की अमित शाह पर है और मोदी दौरे पर है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं 2014 के इलेक्शन में, चुनाव में मोदी की जनसभाओं में जो रेला रहता था और मोदी कहते थे मुंड ही मुंड नजर आ रहे हैं। 2019 में पुलवामा हुआ, पुलवामा के बाद राष्ट्रवाद की, देश प्रेम की ऐसी लहर चली जब मोदी ने बार-बार कहा कि जो भी पहली बार मतदाता बने हैं, फर्स्ट टाइम वोटर हैं, वो श्रद्धांजलि दें पुलवामा के शहीदों को। और रैलियों में, जनसभाओं में प्रधानमंत्री के भीड़ उमड़ पड़ती थी। क्या आप कल्पना कर पाएंगे कि प्रधानमंत्री 2024 आते आते ऐसी स्थिति में पहुंच गए हैं कि प्रधानमंत्री की जनसभाओं में कुर्सियां खाली रहती हैं, लोग आते नहीं। और अगर हालात ऐसे हैं कि सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री, शीर्ष नेता, जिसके चेहरे पर, जिसके नाम पर, जिसके निशान पर बीजेपी ब्रांड नहीं रहा, अब तो ब्रांड मोदी हो गया। मोदी को बीजेपी ने या बीजेपी के भीतर मोदी खेमे ने बीजेपी से बड़ा बना दिया। पार्टी छोटी रह गई और व्यक्ति बड़ा नजर आने लगा। क्या उस narendra modi, देश के प्रधानमंत्री मोदी की जनसभा में अगर कुर्सियां खाली रहती हैं तो ये हार की तरफ इशारा नहीं करता है? क्या ये पार्टी के पतन की तरफ इशारा नहीं करता है?
ये कुर्सियां खाली रहने की बात ये हम नहीं कह रहे, मंच से बीजेपी के नेता ने अनजाने में माइक ऑन रह गया और बोल पड़े, दो शब्द सबके बीच आ गए। वो दो शब्द पहले सुन लीजिए आप, जरा सुनिए, फिर मैं बताता हूं हुजूर हैं कौन और हालात ये पैदा कैसे हुए। सुनिए जरा।
खाली पड़े हैं।
ये मध्य प्रदेश के सहकारिता मंत्री अरविंद भदौरिया हैं। अरविंद भदौरिया चर्चित भी हैं क्योंकि भिंड से आते हैं और ग्वालियर चंबल संभाग में ज्योतिरादित्य सिंधिया और इनके बीच पटती नहीं है। ज्योतिरादित्य सिंधिया इनको पसंद नहीं करते हैं। खैर, ये पसंद नापसंद की बात इस चैप्टर के बाद इसी वीडियो में बताएंगे कि कैसे मंच पे ही भिड़ंत हो गई भाजपा के दो खेमों में। लेकिन पहले इस वीडियो में बीना में कार्यक्रम था और देश भर में चर्चा थी कि अनंतनाग में शहादत एक कर्नल, एक मेजर और एक डीएसपी, जम्मू कश्मीर पुलिस का डीएसपी, जिसके पिता आईजी रिटायर, आईजी से रिटायर हुए, तीन शहादत। देश भर गमगीन जब उनके जनाजे उठ रहे थे, अंतिम संस्कार की तैयारियां हो रही थी, उनके पार्थिव शरीर को तिरंगे में लपेटा जा रहा था, ये तस्वीरें पूरे देश को भावुक कर रही थी। लेकिन रात ही से बीजेपी में जश्न का दौर शुरू था और जी ट्वेंटी की कामयाबी का महिमा मंडन करने के लिए भाजपा में मोदी ब्रिगेड फूलों की बारिश कर रही थी। सुबह हुई तो मोदी जी निकल पड़े अपने चिर परिचित और कभी न खत्म होने वाले चुनावी अभियान पर मध्य प्रदेश की ओर। बीना में बड़ी रैली थी। रैली के पहले मंच पर शिवराज सिंह चौहान के मंत्री अरविंद भदौरिया मौजूद थे। मंच पर एक महिला उद्घोषिका वो पोडियम से जहां माइक लगा है वहां से हटती है और वहां जाते हैं, माइक ऑन रह जाता है अरविंद भदौरिया के सामने और कुछ शब्द नहीं आते, उसी बीच में कुछ शब्द कैमरे पर रिकॉर्ड हो जाते हैं जिसमें वो कहते हैं खाली पड़ा है, खाली है, कुर्सियां खाली, प्रधानमंत्री की सभा में कुर्सियां खाली है। ये जन आशीर्वाद यात्रा में पहले भी तस्वीरें आई हैं और तस्वीरें वो भी आई हैं कि पर्दे के पीछे पौवा खोल करके और घटाघट चल रहा भीड़ जुटाने के लिए बाकायदे बंदोबस्त, आधा पौवा और बोतल का बाकायदे बंदोबस्त रहता है। लेकिन इस बंदोबस्त के बावजूद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से संगठन और कार्यकर्ता नेता मिलकर के जो ये बंदोबस्ती व्यवस्था बंदोबस्ती व्यवस्था तैयार करते हैं, उसके बावजूद आधा पौवा और बोतल भी कुर्सियों को नहीं भर पा रहा। दो दिन पहले जो मैंने जिक्र किया, मंच पर नरेंद्र सिंह तोमर के समर्थक और सिंधिया के समर्थक भिड़ गए मंच पर। मामला इमरती देवी का था और वहीं हो गई भिड़ंत। सिंधिया ने यही अरविंद भदौरिया के बारे में ऐसा तंज कसा कि पूरे मध्य प्रदेश में चर्चा का विषय बन गया। वहां पर बारिश से भीगे हुए कुछ नेता आए थे और ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि जिनके कुर्ते, अरविंद भदौरिया की तरफ इशारा करके, जिनके कुर्ते सूखे हुए हैं, जिनके कुर्ते नहीं भीगे, मतलब उन्होंने जमीन पर मेहनत नहीं की है। यानी एक ही मंच पर एक ही पार्टी के नेताओं का जमावड़ा होता है, एक दूसरे पर तंज कसते हैं, एक दूसरे के कार्यकर्ता भिड़ जाते हैं आपस में, जूतम पैजार होती है, घमासान होता है। कुछ दिन पहले एक वीडियो क्लिप आया, कैलाश विजयवर्गीय जन आशीर्वाद यात्रा में निकले हुए हैं और सामने कह रहे हैं कार्यकर्ता से, अरे मत बोल, तेरे मुंह से बदबू आ रही है, अंग्रेजी है या देसी है।
चुप रहे, अब यहाँ तक खुशबू आ रही है, देसी ली कि विदेशी ली?
देसी अंग्रेजी, झगड़ा, खाली कुर्सी, आधा पौवा बोतल। चुनाव अभियान इसी के इर्द गिर्द सिमट गया है मध्य प्रदेश में भाजपा का। अब सोचिए बैतरणी पार कैसे होगी। तस्वीरें, जो जो तस्वीरें इससे जुड़ी हैं वो तस्वीरें मैं अपने सहयोगियों से कहूंगा भी कि वो तस्वीरें भी आपको दिखाएं। हालात बद से बदतर हो चुले, हो चले हैं और मोदी फिर से चुनाव जीतने के अपने अभियान पर निकल चले हैं। फिलहाल आज कुर्सियां खाली थी, लेकिन देश का मन भरा हुआ है, दिल भरा हुआ है और दिमाग भी भरा हुआ है गुस्से से। जिस तरह एक के बाद एक रैली बीना से रायपुर, लेकिन देश के शहीद अफसरों पर, सेना के उन जवानों पर, कर्नल पर, कर्नल मनप्रीत पर, मेजर आशीष पर, डीएसपी भट्ट पर एक शब्द नहीं, जुबान नहीं खुली। मोदी जी पूरा टाइम आपने दे दिया मंच पर, चुनाव की दिशा मोड़ने के लिए इस चुनाव को हिंदू मुसलमान सनातन पर खतरा, इंडिया वाले सनातन को तबाह कर देंगे। दो मिनट का मौन आप बीना या रायपुर में उन शहीद जवानों के लिए रख लिए होते तो शायद आपकी अगली जनसभा में कुर्सियां भर जाती, बिना सरकारी जुगाड़ के, बिना अद्धा पौवा और बोतल के कुर्सियां भर जाती। दो मिनट का मौन अगर रख लेते उन शहीदों के लिए। इसीलिए देश का दिल भरा हुआ है और दिमाग में गुस्सा भरा हुआ है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।